जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे दिवाली साल 2022 में कब मनाई जाएगी और दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम बात करेंगे दिवाली की संपूर्ण पूजा विधि के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में दिवाली के त्यौहार का विशेष महत्व है। इसे पूरे भारतवर्ष में बड़ी धूमधाम के साथ मनाया जाता है। ये त्यौहार धनतेरस से शुरू होकर भैया दूज पर खत्म होता है। दीपावली का त्यौहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा का विशेष महत्व होता है। इस दिन शाम के समय शुभ मुहूर्त में लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि दिवाली की रात माता लक्ष्मी स्वयं धरती पर आती हैं, इसीलिए दिवाली के दिन घर को साफ सुथरा और प्रकाशवान रखना चाहिए और मेन गेट पर सुंदर से रंगोली और दियों से सजाना चाहिए। दोस्तों, गणेश लक्ष्मी की पूजा के साथ साथ इस दिन भगवान कुबेर, भगवान विष्णु जी, माता सरस्वती व काली माता की भी पूजा करनी चाहिए। पूजा के लिए आप सबसे पहले पूजा स्थल को या सभी सामग्री को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें। अब आप एक लकड़ी की चौकी लें और उस पर लाल रंग का वस्त्र बिछा लें। तत्पश्चात रोली या हल्दी से उस पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। अब चौकी पर माता लक्ष्मी व भगवान गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कर दें और साथ ही एक जल भरा कलश रख दें। अब सबसे पहले माता लक्ष्मी व गणेश जी को रोली अक्षत लगाएं, धूप दीप जलाएं। माता लक्ष्मी जी को कमल व गुलाब के फूल और माला अर्पित करें और गणेश जी को दूर्वा चढ़ाएं, इत्र लगाएं, मेवा मिठाई का भोग लगाएं। खील बतासे अर्पित करके सभी भगवान की विधिवत पूजा अर्चना करें। तत्पश्चात भगवान गणेश व माता लक्ष्मी जी की आरती कहें और लक्ष्मी पूजन के बाद आप अपनी तिजोरी और बही खाते का पूजन भी जरूर करें। ये बेहद शुभ होता है। इस तरह दिवाली के दिन पूरे विधि विधान से पूजा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं और घर में सुख समृद्धि और ऐश्वर्य का वरदान देती हैं। चलिए अब जानते हैं कि साल 2022 में दिवाली का पर्व कब मनाया जाएगा।
दोस्तों, दिवाली 24 अक्टूबर 2022 दिन सोमवार को मनाई जाएगी और अमावस्या तिथि की शुरुआत 24 अक्टूबर 2022 की शाम को पाँच बजकर सत्ताईस मिनट पर होगी और अमावस्या तिथि की समाप्ति 25 अक्टूबर 2022 की शाम को चार बजकर अठारह मिनट पर होगी। और दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त शाम छः बजकर तिरपन मिनट से लेकर रात आठ बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग एक घंटा तेईस मिनट की रहेगी और प्रदोष काल शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर सोलह मिनट तक रहेगा और वृषभ काल शाम छः बजकर तिरपन मिनट से लेकर रात आठ बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। और महानिशिता काल में लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट से लेकर रात बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग इक्यावन मिनट की रहेगी और निशिता काल का समय रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट से लेकर रात बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। और इस दिन सिग्न लग्न रात एक बजकर तेईस मिनट से लेकर सुबह तीन बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। और बात करें लक्ष्मी पूजा के लिए चौघड़िया मुहूर्त की, तो इस दिन अपराह्न मुहूर्त दोपहर एक बजकर तीस मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा और सायंकाल मुहूर्त शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर अठारह मिनट तक रहेगा और रात्रि मुहूर्त रात दस बजकर तीस मिनट से लेकर रात बारह बजकर पाँच मिनट तक रहेगा और उषा काल का मुहूर्त प्रातःकाल एक बजकर इकतालीस मिनट से लेकर प्रातःकाल छः बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।